लिखते हैं पढ़ते हैं और मैं सुरू से जब से आंदोलन या जब इस्टोटेंट लाइब था जारकन आंदोलन के पढ़ती एक रुजान थी और मेरे पिता जी पताया करते थे जैपाल सिंग के बारे में भी और उनकी कहानियों को या उनके आंदोलन का जो रास्ता था और हम लोग कभी-कभी मैं तो 1973 से आंदोलन में आया तफ्तर जैपाल सिंग इस दुनिया में नहीं रहे 20 मार्च 1970 को वह इस दुनिया से चले गए लेकिन लोगों के मुह से और किताबों को पढ़ने से हम लोगों को मालूम होता था कि जैपाल सिंग क्या थे क्या नहीं थे तो सही में वो जार्खन के प्रण्यता थे जिसों के जिनों ने दसा और तिसा दिखाया और आज हम लोग उसी पर जिनों पर चल कर जार्खन बनाने का काम किया अबर मैं जैपाल सिंग का जीवनी कहने के पूर्व में जाना चाहता हूं वह तिखे हमें जाना होगा कि फिर्सामुन्ला का जो आंदोलन था उल्गुलान जो उनुँँने कहा था कि अबुआ दिसों अबुआ जार्खन या अबुआ राज उनुँने जार्खन नहीं कहा लेकिन जार्खन ही था कि उन्होंने कहा कि अबुआ दिसों अबुआ राज उसके बाद कि उनका आंदोलन आगे बढ़ता गया अंग्रेज घपड़ाए अंग्रेजों ने उसे किस तरह से सजा दिया उनकी मौत हुई यह सारा कहानी है आप लोग सभी जानते हैं हम उसके बाद आते हैं कि उनिस्तों पंद्रह में सोड़ानापूर उनती समाज बना और उनती समाज में उसमई के जो निता थे मैं उन्हों का नाम यहा लेना चाहता हूँ इसलिए कि जैपाल सिंग का आज हम लोग उसकिताब का विमोटन लुकार्पूर समारों में बात कर रहे हैं तो उन महापुर्सन का भी नाम आना चाहिए उसमें खास करके राइसहा पंदिराओ उराओ अलपोन्स गुजूर इलियास टोकनो वीर्शी मुंडा जुएल लकडा आनन्द मसी थियोडर सुरीन पोलतयाल अधिबक्ता कर दो किम पोलतयाल ना सकुरीन जुएल सुरीन तो थियोड़ वीर्शी भीर्शी अवीर्शी ठाइस साज़ ज्योगर्स चाहिएशार वीर्शी भीर्शी